हेलो स्टूडेंट्स, करते हैं worksheet number thirty seven for class ten science और ये है आपकी ट्वेंटी एट सितंबर की worksheet. इस हफ्ते की सबसे पहली worksheet है ये और इस चैप्टर की भी। हमारा नया चैप्टर है कार्बन एंड इट्स कंपाउंड्स और आज हम इस चैप्टर इस चैप्टर का जो इंट्रोडक्शन है वो करने वाले हैं। इस चैप्टर से काफ़ी पोर्शन डिलीट भी हुआ है अनडिलीटेड पोर्शन से। चलिए शुरू करते हैं। Carbon the element of life. Carbon जो है उसको एलिमेंट ऑफ लाइफ कहा जाता है। Why? Carbon is a versatile element that forms the basis of all living organisms and many of the things we use such as food, clothes, medicines, books, etc. तो कार्बन एक वर्सेटाइल एलिमेंट है जो कि बहुत जगह पर पाया जाता है, लगभग सभी जगहों पर, और ये लिविंग ऑर्गेनिजम्स की लाइफ का बेस है। जितनी भी चीज़ें हम यूज़ करते हैं जैसे कि फूड, क्लोथ्स, मेडिसिन्स हो गई, बुक्स हो गई, एट्सेट्रा, ये सभी चीज़ों में कार्बन के कंपाउंड्स पाए जाते हैं। ठीक है। And the earth crust has only 0.02% carbon in the form of minerals like coal, petroleum, carbonates and hydrogen carbonates. और सबसे ज़्यादा जो इम्पोर्टेंट बात ये है कि 0.02% कार्बन जो है ना वो मिनरल्स के फॉर्म में मिलता है। उसके अलावा तो सारे जो हैं सभी चीज़ों में ये व्याप्त है। The atmosphere has 0.03% of carbon dioxide और हमारे एटमॉस्फेयर में कितने परसेंट है? 0.03% जो है वो कार्बन डाइऑक्साइड ही है। ठीक है, अब आती है कार्बन डाइऑक्साइड के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट बातें जिन्हें हमें याद कर लेना है ताकि हम पूरे चैप्टर में उनको, उनके बेसिस पर हम काफ़ी चीज़ें करने वाले हैं। तो चलिए, जो पांच चीज़ें हैं वो क्या हैं? तो सबसे पहले ये बात ये कि कार्बन जो है वो एक नॉन मेटल है। Okay, and its carb its symbol is C, ये आपको पता ही होगा। इसका जो एटॉमिक नंबर है वो सिक्स होता है और सिक्स एटॉमिक नंबर के अनुसार इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होती है बेटा टू एंड फोर। ओके, जैसे कि आप इस डायग्राम में देखोगे, यहाँ आपको दिया गया है कि जो एटम है कार्बन का, उसके अंदर आप देख सकते हैं जो फर्स्ट शेल है उसमें दो इलेक्ट्रॉन्स हैं और जो सेकंड शेल है, यानी कि जो इसकी आउटर मोस्ट शेल सेकंड ही है, वो उसमें फोर सेल, फोर इलेक्ट्रॉन्स हैं। कार्बन को टेट्रावेलेंट भी कहा जाता है, इंपॉर्टेंट बात है ये, और इस पर क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं। सिक्स प्रोटॉन्स और सिक्स न्यूट्रॉन्स आप देख सकते हो इसके न्यूक्लियस में यहाँ आपको दिखाई दे रहे होंगे, ये जो सिक्स प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स जो होते हैं। अब यहाँ इलेक्ट्रॉन्स को दिखाया गया नेगेटिव से और प्रोटॉन तो पॉजिटिव होते हैं, न्यूट्रॉन्स जो होते हैं वो न्यूट्रल रहते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तो आपके दिमाग में अभी तक क्वेश्चन आ गया होगा कि इसके तो आउटर मोस्ट शेल में फोर इलेक्ट्रॉन्स हैं, अब ये फोर इलेक्ट्रॉन्स को देगा या फिर किसी और से लेने की कोशिश करेगा ताकि इसका इनर्ट गैस कॉन्फ़िगरेशन इससे मिल जाए। तो बेटा आंसर आ गया है उसका, तो करते हैं। It does not form ionic bond, ये आयनिक बॉन्ड नहीं बनाता है by either losing four electrons, या इसके ऊपर जो है फोर पॉजिटिव आयन वाला भी नहीं बनता, बाय गेनिंग फोर इलेक्ट्रॉन्स भी नहीं बनता, सी फोर माइनस भी नहीं बनता। और अगर बनता है तो क्यों क्यों नहीं बनता? क्योंकि उसके लिए बहुत ज़्यादा एनर्जी की ज़रूरत होती है। तो it would require large amount of energy to remove four electrons. Four electrons को रिमूव करने के लिए फोर बहुत ज़्यादा एनर्जी की ज़रूरत होती है। And it is difficult for the nucleus of carbon with six protons to hold on Four extra electrons. तो एक न्यूक्लियस के अंदर ऑलरेडी जब सिक्स सिक्स प्रोटॉन्स हैं तो उसके लिए इतना डिफ़िकल्ट हो जाता है कि वो अपने न्यूक्लियस में फोर इलेक्ट्रॉन्स जो है एक्स्ट्रा वो होल्ड कर सके। तो इस वजह से कार्बन इस इस प्रॉब्लम को कैसे सुलझाता है? Carbon overcomes this problem by sharing its valence electrons with other atoms of carbon और with other with atoms of other elements. तो वो क्या करता है, या तो अपने ही कार्बन एटम्स के साथ में ही शेयरिंग करके, जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन जितने भी हैं उनके साथ शेयर करके बॉन्ड्स बनाता है, या फिर किसी और एटम, किसी और एलिमेंट के एटम्स के साथ भी ये शेयरिंग करके बॉन्ड्स बना लेता है। ठीक है, the atoms of other elements जैसे कि hydrogen, oxygen, nitrogen, sulphur, chlorine, ये सब भी शेयरिंग करके, इलेक्ट्रॉन्स की शेयरिंग करके बॉन्ड्स बनाते हैं। अब शेयरिंग करके जो बॉन्ड्स बनाए जाते हैं, जैसे कि आयंस में होता था, हमें आयंस मिलते थे और आयंस जो हैं वो आपस में अपोजिट अट्रैक्शन, अपोजिट चार्जेस होने की वजह से, अट्रैक्शन की वजह से वो क्या करते थे, बॉन्ड्स बना लेते थे और वो बहुत स्ट्रॉन्ग बॉन्ड होते थे, उनको आयनिक बॉन्ड कहते थे। अब जो बात आती है कि the bond formed by sharing of electrons between same और डिफरेंट एटम्स, सेम एटम्स यानी कि कार्बन अपने साथ ही बना ले, या फिर डिफरेंट एटम्स यानी किसी और एलिमेंट के एटम्स के साथ में जब बनाता है शेयर करके, तो उस बॉन्ड को बोलते हैं कोवेलेंट बॉन्ड। कोवेलेंट बॉन्ड के बारे में अब हम इसकी कैरेक्टरिस्टिक्स देख लेते हैं, क्या-क्या होती हैं। तो सबसे पहली बात तो ये कि कोवेलेंट कंपाउंड जो होते हैं वो पुअर कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होते हैं। इसका रीज़न अभी हम क्वेश्चंस में करने वाले हैं। The electrons are shared and no charge particles are formed. Electrons इसमें शेयर होते हैं, यहाँ पर शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होती है, लेकिन यहाँ चार्ज पार्टिकल्स नहीं होते हैं। नेक्स्ट पॉइंट क्या है कि कोवेलेंटली बॉन्डेड मॉलिक्यूल्स जो होते हैं they have strong bonds within the molecule. Molecule के अंदर बहुत स्ट्रॉन्ग बॉन्ड्स होते हैं, but intermolecular forces are small. जैसे कि हम बात करें इस वाले मॉलिक्यूल की, तो ये एक मॉलिक्यूल बन गया है ना। एटम्स जो होते हैं, एटम्स से मिलकर मॉलिक्यूल्स बनते हैं। इस बात को क्लियर करें कि हाइड्रोजन के यहाँ पे दो एटम्स हैं और दोनों एटम्स जब जुड़ गए तो एक मॉलिक्यूल बन गया एच टू का। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि इन दोनों के बीच में तो काफ़ी स्ट्रॉन्ग बॉन्ड होगा इंटर इंट्रामोलिकुलर, लेकिन जब इंटरमोलिकुलर की बात होती है, यानी कि एक एच टू मॉलिक्यूल का दूसरे एच टू मॉलिक्यूल के साथ में जो इंटरमोलिकुलर अट्रैक्शन फोर्स है वो नहीं होता है ज़्यादा, इस वजह से इसका जो कोवेलेंट कंपाउंड्स होते हैं उनका मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट बहुत कम होता है। लेकिन आयनिक कंपाउंड्स में हमने देखा था कि उसमें इंटरमोलिकुलर और इंट्रामोलिकुलर दोनों फोर्सेज जो होते हैं बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होते हैं, इसलिए उनका हाई मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट होता है। लेकिन कोवेलेंट कंपाउंड्स में क्या होगा कि मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट इस वजह से ही लो होता है। तो अगर आपको डिफ्रेंसिएशन करना हो, दोनों के बीच में डिस्टिंग्विश करना हो, तो आप ऐसे पॉइंट्स लिख सकते हैं।
सीधे चलते हैं। अच्छा इधर हम देख लेते हैं पहले कुछ आपको इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर्स दिए गए हैं। एच टू मॉलिक्यूल का दिया है पहले तो। अब एच टू मॉलिक्यूल में देखिए आप, हाइड्रोजन का एक ही इलेक्ट्रॉन होता है उसके पास, ठीक है। तो उसकी जो आउटर मोस्ट शेल है एक ही शेल है, उसके अंदर एक ही इलेक्ट्रॉन होता है। अब ये एक इलेक्ट्रॉन को दूसरे हाइड्रोजन एटम के साथ में मिलकर एक बॉन्ड बनाता है शेयर करके, शेयर करके। शेयर क्यों करना है? क्योंकि दो इलेक्ट्रॉन्स की तो कम से कम ज़रूरत होगी ना एक बॉन्ड बनाने के लिए। तो शेयरिंग हो गई दोनों के बीच में और उन्होंने एक एच के साथ में सिंगल बॉन्ड बना लिया। इसी तरीके से ऑक्सीजन का अगर हम देखें तो ऑक्सीजन के आउटरमोस्ट शेल में सिक्स इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करिए उसकी और सिक्स इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। अब ये सिक्स इलेक्ट्रॉन्स में से दो इलेक्ट्रॉन्स की शेयरिंग करता है, दो इसके हैं और दो इस वाले के हैं। तो ये दोनों में जब शेयरिंग होगी तो दो इलेक्ट्रॉन्स की शेयरिंग होनी है, यानी कि दो बॉन्ड्स बन रहे हैं। ये डबल बॉन्ड बनाता है ऑक्सीजन मॉलिक्यूल, हमेशा इसमें डबल बॉन्ड रहेगा। ऐसे ही नाइट्रोजन जो है वो ट्रिपल बॉन्ड बनाता है, ओके। और उसके बाद जब हम देखते हैं सी एच फोर मॉलिक्यूल, तो वो कार्बन जो है वो टेट्रावेलेंट होता है। तो यानी कि कार्बन जो है वो फोर एटम्स बना सक, फोर बॉन्ड्स बना सकता है अगर सिंगल सिंगल बना रहा है तो। तो यहाँ हाइड्रोजन हाइड्रोजन के साथ इसने चार सिंगल्स बॉन्ड बनाए हैं और सी एच फोर मॉलिक्यूल बन गया। तो अब चलते हैं सीधा हम क्वेश्चंस की तरफ। तो students first question is why carbon is tetravalent. तो कार्बन टेट्रावेलेंट क्यों होता है? Carbon has four electrons, four valence electrons in its outermost shell, that is four electrons in the, uh, इसकी जो बाहरी जो शेल होगी उसके अंदर फोर इलेक्ट्रॉन्स बचते हैं। अब फोर इलेक्ट्रॉन्स की इसको ज़रूरत होती है, तो देयरफॉर कार्बन is tetravalent. तो फोर वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स की वजह से उसका जो नेचर है वो टेट्रावेलेंट होता है। Next question is carbon forms covalent compounds. Carbon covalent compounds बनाता है। इस स्टेटमेंट को आपने जस्टिफाई करना है। तो आप लिख सकते हैं carbon would require large amount of energy to remove four electrons and it is difficult for the nucleus of carbon with six protons to hold on four extra electrons. Carbon forms covalent bonds by sharing its valence electrons with other carbon atoms or atoms of other elements. तो अदर एलिमेंट्स या फिर अपने कार्बन एटम के साथ में ही वो कोवेलेंट बॉन्ड्स बना लेता है। Next is write any three physical properties of covalent compounds. तो फिजिकल प्रॉपर्टीज़ बतानी है। अभी हमने जाना कि कोवेलेंट कंपाउंड्स की सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि in a covalent bond the electrons are shared and no charge particles are formed. Covalently bonded molecules are seen to have strong bonds within the molecule, but intermolecular forces are small. That is why आप यहाँ पे ऐड कर सकते हो, that's why कि यहाँ इसका जो मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट है वो बहुत लो होता है। Okay, now next point is covalent compounds are poor conductors of electricity. ठीक है, और ये पुअर कंडक्टर होते हैं, इसी को हम नेक्स्ट क्वेश्चन में करने वाले हैं।
State the reason why covalent compounds are generally poor conductors of electricity. तो क्यों होते हैं ये पुअर कंडक्टर? तो बच्चा आपको पता ही है कि कंडक्टिविटी के लिए क्या चाहिए हमको, चार्ज पार्टिकल या इलेक्ट्रॉन्स चाहिए, इलेक्ट्रॉन्स भी चार्ज होते हैं। तो carbon compounds are covalent in nature and covalent compounds जो होते हैं वो do not dissociate into ions. Ions में डिसोसिएट नहीं होते, कभी भी इसको एक्वस सोल्यूशन में डालेंगे तो एक्वस सोल्यूशन बनाने की कोशिश करेंगे। And also it does not have free electrons, और इसके अंदर फ्री इलेक्ट्रॉन्स भी नहीं होते जो मूव कर सकें। So there is no flow of charge, तो फ्लो ऑफ चार्ज नहीं होगा तो कंडक्टिविटी भी नहीं होगी, तो कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी ये पुअर होते हैं। Next question is draw electron dot structure of a water molecule H two O, carbon dioxide and methane. तो चलिए करते हैं सबसे पहले वाटर का। वाटर में आप देख सकते हो कि यहाँ हाइड्रोजन का जो एटम है, हाइड्रोजन का जो इलेक्ट्रॉन है वो बेटा रेड कलर से शो किया है। ऑक्सीजन के सिक्स इलेक्ट्रॉन्स होते हैं उसके आउटर मोस्ट शेल में। इसकी कॉन्फ़िगरेशन आप मुझे बताएंगे कमेंट बॉक्स में। और इसके जो सिक्स इलेक्ट्रॉन्स हैं उनको क्या करना है, बॉन्डिंग करना है, और हाइड्रोजन ने एक एक अपना इलेक्ट्रॉन देकर ऑक्सीजन को शेयर करके, देकर नहीं, यहाँ पर शेयरिंग हो रही है, ठीक है, किसी ने ना तो दिया है और ना ही किसी ने इलेक्ट्रॉन्स को लेना है, यहाँ पे सिर्फ शेयरिंग होगी और शेयरिंग हो, होकर यहाँ बॉन्ड्स बने और वाटर मॉलिक्यूल बन गया, ठीक है जी। नेक्स्ट जो है हमारा कार्बन डाइऑक्साइड था। कार्बन डाइऑक्साइड में क्या होगा कि यहाँ पर ऑक्सीजन चाहिए हमें, ऑक्सीजन के जो है आउटर मोस्ट शेल में सिक्स इलेक्ट्रॉन्स आपको दिखाई दे रहे होंगे, कार्बन के पास फोर इलेक्ट्रॉन्स हैं। तो यहाँ क्या करेगा, ये एक एक इलेक्ट्रॉन के साथ शेयरिंग होगी इनकी और ये डबल बॉन्ड बनाएगा। कार्बन जो है वो ऑक्सीजन के साथ डबल बॉन्ड बनाता है इस तरीके से, ठीक है। तो एक एक इलेक्ट्रॉन जो है वो यहाँ से दो इलेक्ट्रॉन्स जो हैं ऑक्सीजन के ले लेगा और बाद में जो इसकी स्ट्रक्चर होगी वो इस तरीके से होगी। सबसे पहले टेट्रावेलेंट है कार्बन, हमने चार इलेक्ट्रॉन्स ले लिए इसके। ऑक्सीजन के अंदर छः इलेक्-, जो आउटरमोस्ट शेल है उसमें छः इलेक्ट्रॉन्स हैं, दो की वो इसके साथ शेयरिंग कर लेगा। इसी तरीके से दूसरा ऑक्सीजन का एटम भी क्या करेगा, उसके चार इलेक्ट्रॉन्स तो ये रहे और दो क्या कर लेंगे, शेयरिंग कर लेंगे कार्बन के साथ। तो ये जो शेयरिंग हुई इलेक्ट्रॉन्स की एक दूसरे के साथ, ये शेयरिंग की वजह से यहाँ डबल बॉन्ड बनेगा, कार्बन और ऑक्सीजन के बीच में दो डबल बॉन्ड्स बनेंगे। तो इसका इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर आप ऐसे लिखेंगे। अगला जो देखते हैं सी एच फोर, जिसको हम मीथेन कहते हैं, तो उसका स्ट्रक्चर कैसे रहेगा, यहाँ कार्बन एक सिंगल सिंगल बॉन्ड बनाएगा हर एक हाइड्रोजन के साथ। यहाँ आप देख सकते हो कि एक इलेक्ट्रॉन जो है वो कार्बन का होगा और जो दूसरा इलेक्ट्रॉन है, मैं कलर चेंज कर लेती हूँ, दूसरा इलेक्ट्रॉन जो है वो हाइड्रोजन का रहेगा, ठीक है। और यहाँ क्या बनेंगे, सिंगल सिंगल बॉन्ड्स बनेंगे। तो चार सिंगल बॉन्ड्स बन के सी एच फोर मॉलिक्यूल बन गया। तो बच्चों ये है आपकी आज की worksheet. That's all for now. And आपको अगर वीडियो से समझ आता है तो ज़रूर लाइक करें and keep sharing with your friends also. Thanks for watching.